कोरोना का संक्रमण शहर और जिले में हर दिन डरावनी तस्वीर बना रहा है। जैसे जैसे संक्रमण बढ़ रहा है, शहर के साथ जिले में मौत का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है। शमशान और कब्रिस्तान में जगह पाने की होड़ मची है। पहले भीड़ बाजार में होती थी और शमशान और कब्रिस्तान वीरान होते थे। आज बाजार सुनसान है और शमशान और कब्रिस्तान में भीड़ मची हुई है। एक, दो, तीन या चार नहीं, दस दस और बीस बीस शवों को जलाया और दफनाया जा रहा है। अंतिम संस्कार कराने वालों की सांसें फूल रही है और कब्र खोदने वालों के हाथों ने दम तोड़ दिया है। कोई नहीं जानता कि यह सिलसिला कहां जाकर थमेगा। कोरोना संक्रमण की संख्या के साथ शहर के शांतिवन में जलने वाली चिताओं ने भी रिकॉर्ड तोड़ना शुरू कर दिया है। 16 अप्रैल शुक्रवार की सुबह से शाम ढलते ढलते 20 लोगों का अंतिम संस्कार किया गया। शमशान में बड़ी भीड़ से कोरोना का परहेज भी टूट गया। शुक्रवार को अंतिम यात्रा निकलने का सिलसिला शहर में सुबह से शुरू हुआ, जो दिन भर चलता रहा। इन यात्राओं में राम नाम की धुन का शोर नहीं दिखाई दिया। कोरोना संक्रमण का खौफ नजर आया। कोई चार लोगों के सहारे, कोई शांति वाहन से और कोई लोडिंग वाहन से अंतिम यात्रा को लेकर शमशान पहुंचा। शमशान में इन शवों को जलाने के लिए इंतजार करना पड़ा और चिताओं को जगह नहीं होने से खुली जमीन पर भी जलाना पड़ा। शमशान में जहां देखो वहां चीता की आग नजर आ रही है और यह आग पंद्रह दिनों से ठंडी नहीं हो पा रही है। जिसे जहां जगह मिल रही है वहीं वह अंतिम संस्कार कर रहा है। ऐसा ही शुक्रवार को भी हुआ।